हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जहां पे आज हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं Indian Contract Act का एक और बेसिक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपका रिलेटेड है ऑफर से। जब आप Indian Contract Act पढ़ते हो या आप जब जो है बिजनेस लॉ पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको जो है आपको बिल्कुल बेसिक पॉइंट्स में एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने को मिलता है, that is offer. क्योंकि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट का बनता है, कॉन्ट्रैक्ट बनता है जब आप एक अग्रीमेंट करते हो, प्लस वो अग्रीमेंट जो है इनफोर्सेबल होता है बाय लॉ के, इनफोर्सेबल होता है बाय लॉ के। और अग्रीमेंट बनाने के लिए यहाँ पे आपका ऑफर प्लस एक acceptance होना ज़रूरी है, तब जा कर के वो अग्रीमेंट बनता है। इसीलिए यहाँ पे ये बात भी समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर ऑफर होता क्या है, इसको कैसे हटाया जा सकता है, एक वैलिड ऑफर क्या होता है, सेम विद acceptance की acceptance क्या होती है, एक वैलिड acceptance क्या होती है और इसको कैसे रिवॉक किया जा सकता है। तो ये दोनों ही टॉपिक्स में भी आपका बहुत अच्छा वेटेज आपके एग्जाम में आपको मिल सकता है। तो एक लॉन्ग फॉर्म ऑफ क्वेश्चन आपको दिख सकता है जहां पे ऑफर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। वहीं पे एक क्वेश्चन ये भी आपका आ सकता है कि आखिर लेट सपोज आपने एक ऑफर कर दिया है, एक ऑफर दे दिया गया है, अब उसको रिवॉक कैसे किया जा सकता है। रिवॉक यानी कि उसको वापस कैसे लिया जा सकता है। लेट सपोज ये एक पर्सन है, उसने एक ऑफर दिया कि भाई आप जो है मेरी गाड़ी खरीद लीजिए, ये मेरी गाड़ी है, बैलगाड़ी गाड़ी जो भी है, ये गाड़ी खरीद लीजिए फॉर फाइव लाख रुपीज़, ठीक है, मुझे ये ऑफर दिया गया। अब यहाँ पे हो सकता है इस पर्सन का कुछ आ, कुछ भी अलग रीजंस हो या फिर कौन कौन सी ऐसे सिचुएशंस होंगी जहाँ पे ये ऑफर जो इसने दिया है वो उसको वापस ले ले या फिर ये जो ऑफर किया गया है उसको वापस ले लिया जाए। तो यहाँ पे ये डिस्कशन आज हम करने वाले हैं। So how and on what grounds can an offer be revoked, कि कैसे और किस ग्राउंड्स पे जो है ऑफर को रिवॉक किया जा सकता है। ऑफर का रिवॉक करने का मतलब होता है ऑफर ऑलरेडी मेड जो है, means the offer already made, उसको कैसे हम वापस करें। यहाँ पे जो ऑफर ऑलरेडी किया जा किया जा चुका है उसी को आप रिवॉक कर सकते हो। अगर ऑफर किया ही नहीं गया है तो उसको रिवोकेशन की बात बनेगी नहीं। सो पहले ऑफर किया गया होगा तभी उसको रिवोक किया जा सकेगा। रिवोकेशन का आपका जो है दो तरीके से किया जा सकता है। एक तो एक्सप्रेस, एक्सप्रेस यानी कि या तो बोल करके या फिर रिटर्न के थ्रू बता, रिटर्न के थ्रू उसको एक्सप्रेस करके, या फिर इम्प्लाइड। इम्प्लाइड यानी कि कुछ ऐसी हरकतें कर दो जिससे पता चल जाए कि हाँ भैया ये ऑफर जो है रिवोक हो चुका है। Let suppose मैं आपको आपकी एज के एग्जांपल देती हूँ, ठीक है, तो ये मत समझना कि मैं कुछ रिलेशनशिप वाले एडवाइस दे रही हूँ, बिल्कुल नहीं, ओके। और हो सके तो अपने ईयरफोन्स भी लगा लेना ताकि कल को कोई ये कमेंट ना करे कि we were sitting with our family and examples जो आप दे रहे हो that is not good. So let suppose there is a person, ठीक है, ये है एक मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स और यहाँ पे है इसकी मिस वाई, ठीक है, मिस वाई। यहाँ पे मिस्टर एक्स ने पहले इसको ऑफर दिया था कि लेट्स गेट मैरिड, ठीक है, और मिस वाई ने कहा कि let me think, ठीक है, मुझे थोड़ा सोचने दो।
तो कुछ टाइम हुआ, अब या तो इसने कह दिया कि यार तू ना बहुत टाइम ले रही है तो रहने दे, मेरे को मेरी और भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं तो मैं किसी और के साथ निकल रहा हूँ। तो यहाँ पे बाय एक्सप्रेस, या तो इसने बोल करके बाय व्हाट्सएप या बाय रिटर्न किसी भी तरीके से ये बात उसको बता दी कि जो मैंने तेरे को ऑफर किया था मैं उसको रिवॉक कर रहा हूँ, या फिर इसने जो है बाय इम्प्लाइड कुछ ऐसा कर दिया, बाय इम्प्लाइड यानी कि इसको बता दिया कि यार आज मैं किसी और को देखने गया था, ठीक है, मेरे parents are talking with someone else वगैरह वगैरह। तो ये क्या है, कुछ ऐसे तरीके बता देना, ऐसी चीज़ें कर देना या कुछ ऐसा शो कर देना जिससे पता चल जाए कि वो ऑफ़र अब पिछले वाला जो ऑफ़र दिया गया था वो अब यहाँ पे स्टैंड नहीं कर रहा, वो वापस ले लिया गया है। तो उसको बोला जाता है बाय इम्प्लाइड। एक ऑफ़र जो है उसको रिवॉक किया जा सकता है किसी भी टाइम पे, लेकिन वो कब किसी भी टाइम पे, जब उसका acceptance का कम्युनिकेशन हो गया है उससे पहले। मतलब क्या है, यहाँ पे जो है इसने इसको ऑफ़र किया, ठीक है, इसने इसको ऑफ़र किया, कुछ भी ऑफ़र किया, अब यहाँ पे इस व्यक्ति ने acceptance अभी तक नहीं की है, तो जब तक अभी acceptance नहीं हुई है, acceptance का अभी तक कम्युनिकेशन नहीं हुआ है, उससे पहले, उससे पहले जो है ये ऑफ़र रिवोक किया जा सकता है। acceptance होने के बाद ऑफर को रिवोक नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पे अब जैसे इसने बोला कि मैं एक्सेप्ट कर लेती हूँ, ठीक है, हम कर, आ, हम कर लेंगे, we will get married, ठीक है, इसने एक्सेप्ट कर लिया। सो यहाँ पे क्या है, ये acceptance के बाद ये अपना ऑफर रिवोक नहीं कर सकता। तो यहाँ पे वो चीज़ आपको ध्यान देनी पड़ेगी। Let's suppose इसने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है, इसने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन acceptance का कम्युनिकेशन अभी तक नहीं हुआ, यानी कि इसने मन ही मन सोच लिया कि मैं आज इसको जाकर के हाँ कह दूंगी, पर जैसे कि वो आपने देखी होगी ना, एक मूवी है कुछ कुछ होता है समथिंग, I think वही नाम है ना, कुछ कुछ होता है, जिसमें वो शाहरुख खान जी है और काजोल है रानी मुखर्जी है। उसमें क्या है कि वो, वो सोचती है कि मैं जाकर के आज बता दूंगी, ठीक है, हालांकि वो ऑफर नहीं दिया गया था, जस्ट टेकिंग एन एग्जाम्पल, उसने ऐसा सोचा कि आज जाकर के मैं ये कह दूंगी, बट उसको पता चल गया कि भैया सामने वाला तो कहीं और निकल गया है, तो वो इम्प्लाइड या एक्सप्रेस के थ्रू पता चल गया। तो यहाँ पे क्या हुआ कि आपने acceptance तो कर लिया है मन ही मन में, या आपको लग रहा है कि हाँ मैं इसको एक्सेप्ट करने वाला हूँ, लेकिन उस acceptance का कम्युनिकेशन अभी तक नहीं किया है, इस व्यक्ति को अभी तक नहीं पता चला है कि वो मेरा ऑफर एक्सेप्ट हो चुका है या इस तक अभी वो चीज़ कम्युनिकेट नहीं हुई है, तो भी इसके पास अभी हक है कि वो अपना ऑफर रिवोक कर सकता है। और I hope it is clear to you guys. Now कौन कौन से तरीके हैं जिसके थ्रू आप जो है ऑफर को यहाँ पे रिवोक कर सकते हो। सबसे पहला और बेसिक ऑफर को रिवोक करने का यहाँ पे तरीका है बाय कम्युनिकेशन ऑफ नोटिस। भाई मोरी मैया हमसे गलती हो गई, हम यहाँ आए। आपने वो एक देखा होगा ना, एक मीम चला था जहाँ पे वो स्काई डाइविंग को कुछ कर रहा था या पैरा पैरामाइंड कुछ कहते हैं, I don't remember the name, वो कुछ कर रहा था और वो कहता है कि यार मैं मेरी गलती है, मैं यहाँ आ गया। तो कई बार आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपने कोई अग्रीमेंट के लिए जो है कुछ ऑफर किया, आपने कुछ ऑफर किया और बाद में you understand कि यार नहीं नहीं ये मेरे लिए लॉस हो जाएगा, या due to any reason, due to anything, ठीक है, आपके पंडित जी ने मना कर दिया या ड्यू टू एनी एनीथिंग, आपको लगा कि नहीं यार मुझे नहीं करना ये ऑफर, इसके साथ जो है ये काम नहीं करना, तो आप क्या करोगे, आप उसको नोटिस दे दोगे कि भाई देखो हमने जो आपको ऑफर दिया था मैं वो ऑफर वापस ले रहा हूँ, ठीक है, ड्यू टू सम सर्कमस्टेंसेज और एनीथिंग, एंड इसको हम जो है वापस ले रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप नोटिस दे दीजिए, कम्युनिकेट कर दीजिए उस नोटिस रिवोकेशन के बारे में कि हम ये ऑफर को रिवोक कर रहे हैं, और वो नोटिस के थ्रू कम्युनिकेट कर दीजिए। तो एक ऑफर जो है उसको रिवोक किया जा सकता है acceptance से पहले, जो हमने अभी बात कही थी, acceptance से पहले कभी भी आप उसको रिवोक कर सकते हो, ठीक है, जब तक acceptance नहीं हो उससे पहले आप उसको रिवोक कर सकते हैं। दूसरी चीज़, एक ऑफ़र जो है उसको रिवोक किया जा सकता है जब आप उसको कम्युनिकेट कर लेते हो एक नोटिस के थ्रू कि भाई आप जो है रिवोक कर रहे हो अपने नोट, अपने ऑफर को। एक notice of revocation will take effect only when it is brought to the knowledge of the offer offerer, ठीक है। अब आपने क्या किया, आपने वो वापस ले लिया, लेकिन आपने जो है अपनी तरफ से रिवोकेशन कर लिया है, लेकिन अभी तक आपने उसके बारे में कम्युनिकेट नहीं किया है। जिस व्यक्ति को आपने ऑफर दिया था उस तक अभी तक आपने ये जो है नॉलेज पहुंचाई नहीं है कि भाई ये ऑफर रिवोक हो चुका है, तो यहाँ पे तब तक उसका रिवोकेशन नहीं माना जाएगा। तो आपने Offer रिवोक किया, उसके बारे में आप इसको जो है सामने वाली पार्टी को बता भी दो, ठीक है। नेक्स्ट is आपका revocation by lapse of time. कई बार क्या होता है, आपने कहा कि यार देख मैं मैं ना ढूंढ रहा हूँ तो इस नवंबर तक, ठीक है, इस नवंबर तक तू मुझे जवाब दे दे, अदरवाइज मैं जो हूँ किसी और, ठीक है, नवंबर तक मुझे जवाब दे दे इन शॉर्ट, ठीक है। अब नवंबर तक आपको जवाब देना है। लेट सपोज आपने नवंबर तक जवाब नहीं दिया, ठीक है, नवंबर तक जवाब नहीं दिया, तो यानी वो ऑफर का जो है वो जो टाइम है वो टाइम लैप्स हो चुका है। एक टाइम है, टाइम लैप्स हो चुका है। ये मक्खी बार बार भिन भिन कर रही है, मैं भी डिस्ट्रैक्ट हो रही हूँ <laughs> तो सॉरी फॉर this, okay. सो ये ऑफर जो है आपका लैप्स हो चुका है। अब यहाँ पे ये नहीं है कि आप जाकर के दिसंबर में बोलो कि यार तूने एक ऑफर दिया था, नहीं, उसका टाइम पीरियड था, नवंबर तक टाइम पीरियड था, आपने एक्सेप्ट नहीं किया, यानी कि अब वो ऑफर आपके लिए स्टैंड नहीं करता है, तो वो अब रिवोक हो चुका है, ठीक है। पहली बात तो हुई ये। दूसरी बात, कई बार ऐसा बोला नहीं जाता कि इस टाइम पीरियड तक मुझे जवाब दे दे। एक चीज़ कही जाती है यार एक ना मुझे मुझे सही टाइम तक जवाब दे दे। लेट सपोज आपने किसी व्यक्ति को बोला कि यार मेरे पास ना सौ किलो सेब पड़े हुए हैं, तू ले ले मेरे से इतने रुपए में, तो आपने उसको एक ऑफर किया, लेकिन आपने उसको कहा कि यार थोड़ा ना सही टाइम से जवाब दे दियो। अब सेब क्या है, आप उसको सालों साल तक स्टोर करके नहीं रख सकते कि वो बंदा तीन महीने बाद चार महीने बाद आएगा तो आप उसको बेचोगे, नहीं, एक लिमिटेड टाइम पीरियड आपको हफ्ते भर में निकालना पड़ेगा, अदरवाइज सड़ वड़ जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे ड्यू टू मतलब इन्वायरमेंट आप नहीं रख पाओगे उसको, कुछ भी रीज़न हो सकते हैं। तो यहाँ पे जहाँ आपको ये टाइम नहीं बताया गया कि भाई मुझे नवंबर तक, दिसंबर तक, एक हफ्ते तक, दस तारीख तक, बीस तारीख तक जवाब दे दे, तो वहाँ पे एक लिमिट, एक रीजनेबल टाइम लेकर के चला जाएगा कि भैया रीजनेबल टाइम, वो ये प्रोडक्ट ऐसे है दस दिन तक मैं नहीं रख सकता, दूध, दही, छाछ, ये सब चीज़ें मैं चार दिन तक भी नहीं रख सकता, ख़राब हो जाएंगी। तो या तो ये मुझे शाम तक दे दे या फिर एक रीजनेबल टाइम पीरियड तक दे दे, अदरवाइज ये ख़राब होएंगी तो मुझे बेचनी ही पड़ेगी किसी और को, फिर मैं तेरे acceptance का वेट नहीं करूँगा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि जहाँ पे आपको टाइम बताया गया है तो उस टाइम तक आपके पास ऑप्शन है, उस टाइम के बाद वो ऑफर लैप्स हो जाता है, ठीक है, वो रिवोक्ड हो जाता है, सॉरी टाइम लैप्स होने के बाद वो ऑफर रिवोक हो जाता है। एंड अगर जहाँ पे टाइम नहीं बताया गया है वहाँ पे एक रीजनेबल टाइम लेकर के चला जाएगा। So if a time is prescribed for acceptance, अगर टाइम प्रिस्क्राइब्ड है फॉर acceptance और वहाँ पे जो है ऑफर अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया गया है उस टाइम पीरियड तक, तो वो, अ, वो ऑफर जो है रिवोक हो जाएगा। कब रिवोक हो जाएगा? जैसे ही टाइम लैप्स होता है। और जहाँ पे टाइम लैप्स के बारे में नहीं बोला गया है तो वो एक्सपायरी ऑफ रीजनेबल टाइम आपका जो है एक्सपायर हो जाएगा और, अ, मतलब एक रीजनेबल टाइम पीरियड के बाद वो ऑफर आपका ख़त्म हो जाएगा। Next is revocation by non fulfilment of a condition precedent to acceptance. अब आपने बोला कि यार देख, अगर तुझे मेरा ऑफर मंजूर है, तुझे मेरा ऑफर मंजूर है तो एक काम करियो, इसका acceptance मुझे कैसे दियो तू, इसका acceptance मुझे दियो, मैं तेरे ट्यूशन के नीचे खड़ा होऊंगा, तू वहाँ पे कोई कचरा कोई चिट कुछ फेंक दियो, ठीक है, तो मैं मान जाऊंगा ये acceptance है। अब आपने क्या किया कि acceptance के लिए एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म बताया है कि भैया देखो अगर acceptance आपको मिलती है तो आप ये कर देना, अगर आपको acceptance है, अगर आप एक्सेप्ट करते हो तो मुझे मेल कर देना, मुझे व्हाट्सअप कर देना, मुझे फ़ोन के थ्रू बता देना, मुझे लेटर लिख देना, चिट्ठी बांध करके कबूतर के थ्रू भेज देना, या कोई भी मोड जो आप बता रहे हो। तो यहाँ पे अगर आपने कोई कंडीशन बताई है, कोई कंडीशन ऐड ऑन की है acceptance के लिए, और वहाँ पे जो है आपका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया गया है लेकिन वो कंडीशन के थ्रू acceptance आपको नहीं दी गई है। जैसे कि आपको बोला गया था कि व्हाट्सएप, अ, मुझे मेल कर देना, let's suppose आपको मेल करने के लिए बोला, बट आपने व्हाट्सएप पे उसको बता दिया, बट यहाँ पे जब तक आप वो पर्टिकुलर acceptance की जो कंडीशन में बोला गया है उसमें आप एक्सेप्ट नहीं करोगे तो यहाँ पे आपका acceptance नहीं माना जाएगा, या एक तरीके से कह लीजिए यहाँ पे वो आपका फिर, अ, ऑप्शन नहीं माना जाएगा, अ, एंड यहाँ पे भी आपका फिर ऑफर लैप्स हो जाएगा, ऑफर जो है यहाँ पे आपका रिवोक हो जाएगा। तो समटाइम्स जो ऑफरर होता है वो रिक्वायर करता है कि सम कंडीशंस ऐड ऑन कर देता है जो कि फुलफिल होनी चाहिए before the acceptance of the offer, और अगर वो ऑफर, अ, के तहत जो है एक्सेप्ट नहीं की, अ, उस तरीके से एक्सेप्ट नहीं की गई है तो वो ऑफर लैप्स हो जाएगा अगर वो acceptance आपकी विदाउट कंडीशन की फुलफिलमेंट के हुई है। Next is revocation by death और insanity of the offerer. ठीक है, अब जिसने ऑफर किया था, जिसने ऑफर दिया था उसकी ही डेथ हो गई। ठीक है, ये दुनिया बहुत, अ, अलग है बेटा, जो सोच के चलोगे that is not going to happen always. ठीक है, तो उस सिचुएशन में आप आ, क्या हुआ, जिसने ऑफर दिया था उसी की डेथ हो गई है। सो जो डेथ हुई है या इंसेनिटी हुई है ऑफरर की, वो क्या करता है, ये ऑफर को जो है यहाँ पे एंड कर देता है। लेकिन ये कब होगा, जब तक सामने वाली पार्टी ने एक्सेप्ट नहीं किया। Let suppose इसने ऑफर दिया, इसने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया और इसकी डेथ हो गई, ये भगवान को प्यारा हो गया, टैब बोल गया, तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि ये अपने आप जो है ऑफर रिवोक हो जाएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ तभी होती है जब तक यहाँ पे acceptance नहीं हुई है। acceptance अगर नहीं हुई है तभी अगर Offer Offer देने वाले की डेथ हो गई है, इंसेनिटी हो गई है, तो यहाँ पे वो ऑफर आपका जो है रिवोक हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट is यहाँ पे but if the offer is accepted, लेकिन यहाँ पे अगर इसने एक्सेप्ट कर लिया और एक्सेप्ट करने के बाद इस ऑफरर की, ऑफर करने वाले की डेथ हुई है, तो यहाँ पे इन इग्नोर, और इसको बेचारे को नहीं पता था। पहली बात इसको जो है दो सिचुएशन देखिए कि इसकी डेथ हो गई, इसको पता है इसकी डेथ हो गई, तो ये अब चाहे कुछ भी कहेगी, हाँ हाँ मुझे मंजूर है तो मैं मैं तुम्हारा जो ऑफर एक्सेप्ट करती हूँ, कोई मतलब नहीं है बच्चे, ठीक है, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसकी डेथ होते ही वो ऑफर रिवोक हो चुका है। दूसरी चीज़, इस बेचारे को नहीं पता है कि इसकी डेथ हो गई है और इसने ये ऑफर एक्सेप्ट कर लिया है, तो यहाँ पे वो एक्सेप्ट जो किया गया है वो acceptance वैलिड होगा, क्योंकि इस बेचारे को नहीं पता, इस बेचारे को नहीं पता कि इस व्यक्ति की डेथ हुई है या क्या हुआ है। तो इसीलिए यहाँ पे जो है एक दो सिचुएशन आपके सामने बन के आ जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे है एक और पॉइंट जो कि बताता है कि भाई रिवोकेशन कैसे होगा। Revocation by counter offer, by counter offer. इसने बोला चलो भाई, इसने इसको ऑफर दिया कि थोड़ा सा ना हम लॉन्ग रिलेशनशिप में आते हैं, ठीक है, कुछ रिलेशनशिप में आते हैं। सामने वाली पार्टी ने जो है इसी ऑफर के बदले में एक और ऑफर दे दिया कि नहीं नहीं, सिचुएशनशिप स्टार्ट, सिचुएशनशिप देखते हैं, ठीक है, सिचुएशनशिप देखते हैं, मुझे भी नहीं पता क्या होती है सिचुएशनशिप, बस एक एग्जाम्पल ले रही हूँ ताकि आप लोग रिलेट कर पाओ। तो यहाँ पे क्या है कि एक ऑफर इसके द्वारा दिया गया और वहीं पे उसने को इस व्यक्ति ने उसको एक्सेप्ट ना करते हुए दूसरा ऑफर दे दिया। तो यहाँ पे क्या है, ये एक काउंटर ऑफर कहलाता है। काउंटर ऑफर यानी कि आपने कोई ऑफर दिया, आपने कहा कि यार मेरी गाड़ी पाँच लाख में खरीद लो, सामने वाले ने कहा कि मैं आपकी गाड़ी साढ़े चार लाख में खरीदना चाहता हूँ, ठीक है, तो ये क्या है, काउंटर ऑफर है भैया, दोबारा सामने से काउंटर ऑफर मिल गया। तो यहाँ पे अगर काउंटर किया गया है, ठीक है, अगर काउंटर किया गया है, समटाइम्स एक काउंटर ऑफर दे दिया जाता है ऑफरी द्वारा, उस सिचुएशन में जो ओरिजिनल ऑफर है, ठीक है, जो इसने किया था ओरिजिनल ऑफर, वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है, वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है। और यहाँ पे काउंटर ऑफर जो है अमाउंट, वहाँ पे क्या है, amounts to rejection of the original offer, वहाँ पे उसकी वो एग्जिस्टेंस में आ जाता है, ठीक है। Next is revocation of offer by not being accepted according to the prescribed और यूजुअल मोड। ये सेम आपका अभी जो हमने पॉइंट डिस्कस किया वही है कि भाई आपने अगर उसको यूजुअली मोड जो बोला गया है या प्रिस्क्राइब्ड मोड जो बोला गया है उसमें एक्सेप्ट नहीं किया है तो वो रिवॉक हो जाएगा। Sometimes there is a change in law which make the offer illegal और incapable of performance. In such cases also the offer comes to an end, ठीक है। Let's suppose आप कुछ काम करते हो, ठीक है, और उसको जो है गवर्नमेंट ने कुछ टाइम बाद इलीगल कर दिया, इलीगल कर दिया। गवर्नमेंट ने कह दिया यार ये तो बहुत गलत हो रहा है। जैसे कि अभी मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ फ्लूइड, फ्लूइड जो है आज के टाइम में बहुत नॉर्मली बिक रहा है, फ्लूइड है या फिर एक आधा फेवी बॉन्ड समथिंग कुछ प्रोडक्ट्स आते हैं। अब कुछ बच्चे उससे क्या कर रहे हैं ना, उसका मिसयूज़ कर रहे हैं। फ्लूइड का तो मैंने सुना था कि उससे, उसमें कुछ ऐसा प्रोडक्ट होता है कि लोग उससे नशा करते हैं। आई एम नॉट श्योर कि वो कितना रियलिटी है, ठीक है, बट अभी जो है इस चीज़ को ध्यान नहीं दिया जा रहा या कुछ भी, क्योंकि वो बहुत कम अमाउंट में होता है। लेकिन हो सकता है कल को जा करके ये एक मेजर प्रॉब्लम बन जाए, तो गवर्नमेंट कह दे कि फ्लूइड के बिजनेस को हम जो है बंद कर रहे हैं उसमें, या फिर कुछ और ऐड ऑन करेंगे, तो यहाँ पे जो प्रॉपर फ्लूइड है उसको हम बंद कर देंगे। तो अब ये क्या है, ये कुछ चीज़ जो ऑलरेडी पहले से चली आ रही थी, suddenly due to some reasons और due to change in law, या फिर गवर्नमेंट ने जो है इसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया है, या फिर कुछ ऐसा कर दिया है कि अब आप इसको परफॉर्म नहीं कर पाओगे, इनकैपेबल हो गए हो आप परफॉर्म करने के, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में भी आपका ऑफर खत्म हो जाएगा। So there is a change in law, अगर आपका जो है लॉ में चेंज हो गया है जिसकी वजह से आपका जो ऑफर किया गया था वो इलीगल हो गया है, या फिर आप उसकी परफॉर्मेंस नहीं कर पाओगे, जो कंसंट्रेशन आपने डिसाइड किया था वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में भी आपका ऑफर ख़त्म हो जाता है, मीन्स वो रिवोक हो जाता है। So I hope you guys understood the whole topic. I uh, uh, think आपके लिए बहुत है, इनफ है इतना टॉपिक आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन कैसे आएगा, ऑब्वियसली जो है आपके पास क्वेश्चन आ सकता है एक केस स्टडी में। आपको केस स्टडी दे दी जाएगी that there is a person X Y Z जो भी होगा नाम के थ्रू, ठीक है, एंड उसने एक ऑफर किया है इस पर्सन को, and now he wants to you know revoke the offer. कौन कौन से मोड्स हैं, कौन कौन से सिचुएशन है जहाँ पे एक ऑफर को रिवोक किया जा सकता है, ठीक है, या फिर कह दिया जाएगा कि इस तरीके से ऑफर को रिवोक किया गया है उसके द्वारा, और क्या आप बताइए क्या ये एक वैलिड रिवोकेशन बनती है, क्या ये ऑफर का वैलिड रिवोक हो सकता है, या कैसे एक ऑफर दिया जा सकता है और कैसे एक वैलिड ऑफर होगा एंड उसको रिवोक करने के क्या क्या तरीके हैं। सो इस तरीके से एक फुल फ्लेज फोर्टीन मार्क्स का क्वेश्चन आपको आराम से एग्जाम में दिख सकता है। So I hope you understood this whole topic. Let's see you in the next video. Till then, take care of yourself and take care of your health. Bye.